यहां कि हम चल रहे हैं,Hiंदी व्याकरण के तरफ हिंदी में हम हिंदी व्याकरण बढ़ रहा है, हमारा इस लेभल से काफी हद तक पूरा हो चुका है हिंदी व्याकरण में हमने अभी तक हिंदी वर्ण माला को पढ़ लिया है, उसके बाद हमने हमारा most important topic थ撲िय जिसमें अभी तक हम उसके दो भाग कर चुके, यानिकिं, हमने संदी उठाई हैं, और संदी में हमने अभी स्वर संदी और Vengeance संदी को पढ़नेंगे, हम विसर्ग संदी को पढ़के और इस संदी को भी पूरा समाप्त कर देंगे आज हमारे ये टॉपिक भी क्लियर हो जाएगा तो शुरू करते हैं लैक्चर नमर थ्री और थ्री में करते हैं विसर्ग संदी देखे बच्चे जब हमने संदी पड़ी थी तो संदी में सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था कि संदी क्या होती है दो वर्णों का मेल होती है जो निकट वर्थी बिलकुल पास के वर्ण होते है और पास के ही दो वर्णों के मेल के अंदर जो परिवर्तन होता उस परिवर्तन या विकार को संदी कहते है अब स्वर सी स्वर का मेल हुआ था तो स्वर संदी हो गई अब व्यंजन का स्वर या व्यंजन के साथ मेल हुआ था तो व्यंजन संदी हो गई आज हम पढ़ने वाले हैं विसर्ग संदी जिसको दो डॉट की रूप में हम जानते हैं दो डॉट होते हैं, इस तरह से दो डॉट लगाए जाते हैं, ऐसे ये दो डॉट लगते हैं, इसे क्या कहा जाता है, विसर्ग कहा जाता है, और विसर्ग के साथ में स्वर या वियंजन दोनों मैं से जिसका भी मेल होता है, उसे क्या कहते हैं, विसर्ग संदी कहते हैं, तो प बनता है कभी विसर्ग ही रहता है कभी गायब हो जाता है तब उसे विसर्ग संदी कहा जाता है तो विसर्ग का जो भी विकार होगा या किसका विकार होना चाहिए विसर्ग का विकार होना चाहिए विसर्ग का जो भी विकार होगा वहां विसर्ग संदी कहलाएगा ठीक है या यहां हमारा संदी का चिन्न लग गया है यहां हमारे पास विसर्ग है क्या है विसर्ग कहते है इसे अब इसके जश्ट पहले विसर्ग ही होना चाहिए और यहां पर क्या होना चाहिए या तो स्वर हो सकता है या फिर व्यंजन हो सकता है तो क्या बनके आएगा यहां पर विसर विसर्ग संदी बन जाएगी कौन से संदी बन जाएगी विसर्ग संदी बन जाएगी इसी तरह से हमने पहले क्या देखा था कि पहला हमारा था स्वर संदी तो स्वर के साथ में स्वर का मेल हो रहा था दूसरा था हमारा व्यंजन संदी तो व्यंजन संदी में व्यंजन के सब्सक्राइब करें 30 विंजन संदी दूसरे में अगर पहला वर्ण आपका विसर्ग तो वह विसर्ग संदी होगी विसर्ग के Southern या फिर व्यंजन का मेल होता है तो वो कौन से संदी हो जाती है विसर्ग संदी को हमें यहां पर पढ़ना है अब विसर्ग संदी को पढ़ने से पहले मैं आपको बताऊंगे कि हमने जो वर्ण माला पढ़ी थी क्या पढ़ी थी वर्ण माला में हमने पंचा मक्षर पढ़े थ चवर्ग पढ़ा था टवर्ग पढ़ा था तवर्ग और पवर्ग इन में क्या होता है? जो वर्ण माला थी, वो किस प्रकार से थी? बापस मुझे क्या मुझे एक चीज बतानी आपको कुईकि जो विसर्ग संदी है उसमें उनी दो तत्वों का प्रियोक किया जाता है जिसे कख है घख है ठीक है पिज़ गख और अंग फिर आगया च च ज ज ज और या फिर आगया यहां पट थ द और अना फिर आगया त थ द ध और न और उसके बाद आगया है अब यहाँ पर देख लिजी हम यहाँ पर थोड़ा सा चेंज करते है कि यह आ गया हमारा य, र, ल, और व, फिर य, र, ल, व, और हा, ठीक है? अब देखें क्या हो रहा है यहाँ पर? कि हमने देखा कि यह क्या है? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाचवा इस तरह से रूप ले लिया है हमारे पास यहाँ पर वर्णों की दो प्रकार भी होते है घोश की अनुसार क्या? वर्णों की प्रकार घोश की अनुसार घोश क्या होता है? आवाज कि सघोश होते हैं और अगोश होते हैं सगोश एक तो वन एक तो सगोश प्रकार का होता है एक अगोश प्रकार का होता है कौन सा होता है अगोश जिसके अंदर गोश होता है गोश क्या होता है एक प्रकार का नाद होता है नाद यानि कि अजीब से एक स्वर होता है एक रिदम जैसा आता है ठीक है जिसे क्या बोलते गोश बोलते है और गोश में सगोश जिसके अंदर गोश है यानि कि वो सगोश है और जिसके अंदर गोश है नाद या कोई सवर नहीं है वो क्या हो गए है अगोश हो गए है अब इन वर्णों में इस व्यंजन वर्ण माला में कौन से सगोश हो गए है और कौन से अगोश हो तो यहां देखिए, वर्ग का जो भी पहला दूसरा 1 है ये वाला क、ख यह आ गया ये जो 1 आते है, इन्हें बोलते हैं अगोश, क्या बोलते हैं, इन्हें अगोश बोलते हैं और उसके बाद ये वाल आते हैं, तीसरा, चोथा, पाजवा, ग, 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 इसको अलग color से कर लेते हैं ताकि आपको पता चल जाएगा अच्छी तर से, ये वाला color ले लेते हैं, ये जो color आ गया है, ठीके, ये वाले जो one है, सारे के सारे यहां तक, वो क्या कहलाते हैं, वो कहल एक यह क्षे होजता है ध्यान रखना है अब यह द्यान रखना संधी है सभोष और स सभोष और आते हैं सभोष और आते हैं कर आते हैं आ लिए otherwise apparent बताएं यह तो इतना ज्याता नहीं है हम और आपको यह vacan है कि अगर हम 3,4,5 बोल रहे हैं तो वो सगोश हो गया है और पहला दूसरा बोल रहे है तो वो क्या हो गया है अगोश हो गया है ऐसे ध्यान रखना आपको ठीक है अब चलते ही बच्चों हम यहां पर हमारे पहले नियम की तरफ चलते तो पहला नियम हमारा क्या कह रहा है नि प्रणियम नमबर एक पढ़ने के पहले आपको एक चीज और देखनी होगी कि एक तो ये वाला शह होता है और एक ये वाला शह होता है आप इसे क्या उचारित करते पता नहीं लेकिन मैं इसे शह इसे ख और इसे सब बोलती हूँ क्योंकि ये तालू से बोला जाता है ये किस स स्थाने वो भी अलग है तो इस शह के साथ में ये शह किस जाते में प्रियोंक्त होता है आगे देखेए यह जो सवा है ये तावर्च के साथ में प्रियुक्त होता है तो अब देखिए यहां पर इनी श और इनी टक च इनसे ही यह वाली संदी होगे तो नियम क्या कह रहा है कि यदी विसर्ग के बाद यदी विसर्ग के बाद या परे इसे परे भी बोलते है कि विसर्गे के बाद या विसर्गे के परे क्या है च वर्ग है च या छ है तो ये दोनो श बन जाएगा ठीके ये दोनो क्या हो जाएंगे श बन जाएंगे और इसके परे क्या त या थ है या फिर क या ख है तो ये श बन जाएंगे और अगर त या था है ठीके तो ये क्या बन जाएंगे ये स बन जाएगा ठीके अब इसको कैसे देखना है जैसे हम यहां उधारन देखते है मैंने यहां लिखा धनू क्या लिखा धनू ठीके और यहां लिखा मैंने टंकार क्या लिखा है टंकार इसी तरह से दूसरा लेते हैं यहां मैंने लिखा नी और यहां लिखा मैंने तेज ठीके और यहां लिखा मैंने नी ठीके अब देखे क्या है हमारे संदी क्या कह रहे है नियम क्या कह रहा है कि च या छ हो तो श बन जाएगा कौन बन जाएगा विसर्ग ये जो विसर्ग है वो क्या बन जाएगा श बन जाएगा और ट या ठ कख यानि कि कख और ट ठ है तो यह जो विसर्ग है वो क्या बन जाएगा श बन जाएगा और त ठ है तो यह विसर्ग है जो क्या बन जाएगा स बन जाएगा मतलब कि विसर्ग क्या बन जाएगा विसर्ग is equal to श बन जाएगा और विसर्ग इसिकल टू श बन जाएगा और विसर्ग इसिकल टू स बन जाएगा बस आपको ध्यान रखना है कि ये श कहां कहां आता है तब आपका ये संदी पूरी हो जाएगी तो यहां देखे क्या है विसर्ग के बाद में क्या है तो ये जो विसर्ग क्या बन जाएगा आ आपको ध्यान रखना है तो अब यहाँ पर शब्द क्या भनेगा धनू लिख लिया है धनू के बाद में क्या करा हमने श, यह धनू खटा दो और यह जो है यह ऐसा का ऐसा टंकार लिख दे इएंगे तो क्या लिख लीजिए क्या लिखा हमने नी लिखा नी की बाद में विशर गटाया कि बाहँ जल लिख लेते हैं और यह चल ऐसा ऐसा लिख देते हैं यह बन गया निशचल ठीके यह तो होगी हमारी क्या थी संदी अब करते हैं हम संदी विच्छेद क्योंकि संदी विच्छेद भी बहुत जरूरी है किसी भी नियम का संदी विच्छेद अगर करते है तो दोनों रूप समझ में आ जाते है कि हमको किस प्रकार से संदी करनी है और किस प्रकार से संदी विच्छेद करना है संदी विछ्चेद में एक सब्द लेते हैं पहले तो निस्तार क्या लेते हैं निस्तार और फिर लिखते हैं निस्चया ठीके और फिर लिखते हैं हम निश्क कपट ठीक है? हो गया? तीनों शब्द आ गया है ये वाला सभी आ गया है ये भी शा आ गया है आपको सिर्फ कुछ नहीं करना है कुछ भी नहीं करना है कि पहले क्या था? विसर्ग था तो हमने इन सारे शा और शा को लगा दिया अब कैसे लगाया है? कि ये वाला जो शंकर वाला शा है वो चा के साथ जूरता है और ये शटकोन वाला शा है कवर्ग और तवर्ग के साथ आता है और जो स्लेट वाला सा है वो आता है हमारा तवर्ग के साथ तो इसी तरह से देखिए ये भी सर त के साथ है ये शर चर के साथ है और ये शर क के साथ है हमें क्या करना है जो आदे जो वन है आदे शर है इनकी जगे केवल विसर्ग लगाना है ठीके, क्या हो जाएगा ये, ये सर और ये शर और ये शर, इनकी जगे क्या हो जाएगा, विसर्ग लग जाएगा, तो हम बनाएंगे यहाँ पर नी धन तार, ये बन गया निस तार, ये बन गया नी, आदे शर को विसर्ग बना दो, और ये बन गया हमारा चया, निस चया, आगे चलते हैं बच्चो अगली संदी अगला नियम अमारा आता है, नियम नंबर दो आता है, नियम नंबर दो खेहरा है कि यदी विसर्ग के पहले यदी विसर्ग के पूर्व या पहले E या O आए ठीक है? E या O आए और और बाद में या तो क और ख या फिर प या फ बस आए तो आए तो क्या चेंज होगा? विसर्ग चेंज होगा विसर्ग संदी में विसर्ग चेंज होगा विसर्ग का शह हो जाएगा आदा शह हो जाएगा देखो इसको मैं एक तरह से और बताती हूँ क्योंकि जैसे हमने वेंजन संदी में पढ़ा था कि यहाँ पर विसर्ग है और यहाँ पर यह तो E की मातरा है या फिर U की मातरा है ठीके? E की मातरा या U की मातरा है और प्लस यहाँ पर या तो का है या खा है ठीके या फिर पा है या फिर फा है ठीके या तो पा है या फा है बस ऐसे ही ध्यान रखना आपको फा है तो यह जो विसर्ग है वो क्या बन जाएगा आदाशव बन जाएगा बस इतना ध्यान रखना है अब ये कैसे बनेगा देनी ये हो जाएगे हमारी संधी और उस साइड हो जाएगा हमारा संधी पिछे अब संधी में देखिए कैसे करेंगे जैसे ये बन गया नी और ये बन गया है कपट कपट की जगे हम और कुछ लिखेंगे कपट वाला हमारा हो चुका है कलंक तो अब ये क्या बना है क्या बुला है कि विसर्ग के पहले E है है E और विसर्ग के बाद में कख हो या पफ हो बस इनने से होना चाहिए और कुछ नहीं होना चाहिए तो कह ख हो या पह फह हो इसी तरह से यहां देखी एक और बता देती हूँ मैं नी और यहां पर आ गया हमारा फल ठीके पह फह होना चाहिए तो क्या होगा यह जो विसर्ग है वो आदे शह शटकॉन में कनवर्ड हो जाएगा कैसे हो जाएगा नी लिखा विसर्ग परिवर्टित करना वापस विसर्ग नहीं लगाना है विसर्ग की जगे आदा शह लगाया और यहां लिख दिया हमने निश कलंग इसी तरह से एक और है यहां पर नी और नी के बाद हमने क्या करा है विसर्ग की जगे शटकॉन लगा दिया और यह हमने लिख दिया है निश्फल ठीके, तो एकी मातरा है अब उकी मातरा का भी एक देख लेते हैं हम यहाँ पर जैसे हमने यहाँ लिखा है दू और यहाँ लिख लिख लिया है हमने कर ठीके, तो यह क्या बन जाएगा दू चोटेओ की मातरा विसर्ग बन गया है शटकॉन और ये बन गया हमारा दुशकर ऐसे ये क्या हो गई है हमारी संदी हो गई है अब हम यहां करते हैं संदी विच्छेद क्या हम करते हैं संदी विच्छेद तो संदी विच्छेद का उधारन इस प्रकार है देखो पहला हम लिख लेते हैं यहाँ पर निश्पाप और निश्कर्ष, ठीक है, निश्पाप और निश्कर्ष, अब क्या कहा है, विसर्ग संदी है, तो विसर्ग संदी में तेख लिए यह ध्यान रखना है, विंजन संदी में भी विंजन का ध्यान रखना पड़ता है, और जो व विसर्ग को रिप्रेजेंट कर रहे है यह विसर्ग को बता रहे है कि यहाँ पर विसर्ग हो सकता है अब विसर्ग कैसे हो सकता है कि श के बाद में क्या है पा हमारे नियम में पा था बिल्कुल है फ भी है और श के बाद में क्या है का हमारे नियम में का और ख भी था बस ऐसे ह अपका और कुछ नहीं आएगा ठीक तो अगर पार ऑर कई दोनों है तो इस यह जो शटकन ये क्या बन जाएगा विशर्ग बन जाएगा तो हमारे पास क्या आ जाएगा यह छटकन की जगे हम क्या बना लेंगे नहीं यह destruction लग गया है औरÉ विच्षीद गयार पाप ऐसा दो की तरफ नियम नमबर 3 नियम नमबर 3 देखें नियम नमबर 3 क्या कह रहा है कि यदि E यानि कि छोटी मात्रा या फिर U यानि कि ये भी छोटी मात्रा ठीक है? हो विसर्ग के पहले E या U हो और और बाद में और बाद में रहो ठीक है? रहो तो विसर्ग जो विसर्ग है विसर्ग के पहले जो E या U है तो विसर्ग नहीं विसर्ग चेंज हो जाएगा ठीक है? विसर्ग का तो तो E और U यानि कि E और U किसमें बदल जाएंगे? बड़ी E और बड़े U में बदल जाएंगे ठीक है? मैं बदल जाएंगे मैं अपनी भाशा में ही लिखवा रही हूँ आप सबको बदल जाएंगे और विसर्ग का लोप हो जाएगा और विसर्ग लोप का मतलब छुप जाएगा विसर्ग का लोप हो जाएगा लोप का मतलब आप समझ लेना लोप हो जाएगा कि यह हट जाएगा ठीक है इसरग दिखे गाईगी Pavley जैसे यहाँ पर हम संधी करते हैं और यहाँ हम संधी विच्चेत करेंगे पहले हम संधी करते हैं तो यह हमारी हो गई यहाँ संधी पहला हागया है हमारा नी-धन-रव ठीक है ऐसी आ गया है हमारा धन राज ठीके अब क्या बोला है कि छोटी E और छोटा O है तो यहाँ पर छोटी E और छोटे O की मातर दिखाई दे रही है बिल्कुल दिखाई दे रही है और वो विसर्ग के पहले ही दिखाई दे रही है विसर्ग के बाद नहीं है और विसर के कही बात क्या आना चाहिए रह, ये रह हमारा रह, ये तीनो रह है, तो क्या कहा है कि रह तो ऐसे कैसे ही रहेंगे, यहाँ पर ये जो छोटी E और छोटा U है, वो क्या बन जाएंगे, बड़ी E और बड़ा U, बड़ी E और बड़ा U बन जाएंगे, और ये जो वि तो नी धन रव निरव नी धन रोग नी रोग और दू धन राज दुराज हो गया है ठीक है तो ये तो हो गई हमारी संधी अब करते हम यहाँ पर संधी विच्छेत तो संधी विच्छेत के भी एक दो उधारन कर लेंगे उससे क्या पता चल जाता है कि हमें संधी विच्छेत विच्छेत कैसे करना है ठीके तो देखें इसका संदे विच्छेत का एक उधारन लेते हैं हम यहाँ पर लेते हैं नीरस ठीके और नीरज ठीके तो ले लिया अब यहाँ करते हैं हम नीरस में क्या करेंगे र है दोनों में र है और दोनों के पहले बड़ी E की मातरा है क्या है? बड़ी E की मातरा है तो जब बड़ी E की मातरा के बाद रह आता है कभी भी या बड़े O की मातरा के बाद कभी भी रह आता है तो हमें क्या करना है? यह बड़ी E की मातरा छोटी में बदल जाएगी तो ये बन गया हमारा नी और नी के बाद हम लगाएंगे विसर्ग क्योंकि विसर्ग और छोटी एकी मात्रा बन के बड़ी एकी मात्रा बनी थी और ये हो गया हमारा रस इसी तरह से ये भी हो जाएगा ये बन जाएगा हमारा नी और ये बन जाएगा हमारा रज तो नीरस का क्या हो गया है नीधनरस और नीरज का क्या हो गया है नीधनरज ठीक है यह हो गई हमारी नियम नमबर 3 की संदी अब चलते बच्चों हमारा नियम नमबर 4 यहां चलते हैं नियम नमबर 4 क्या कह रहा है तो देखे नियम नमबर 4 कह रहा है कि विसर्ग के पहले विसर्ग के पहले यहां हम लिख देते हैं हमारा जो नियम बनेगा वो यहां बनेगा यह हो गया हमारा विसर्ग और विसर्ग के पहले इस इस्थान की बात की जा रही है विसर्ग के पहले अ और आ को छोड़कर छोड़कर ठीके अ और आ के अलावा कोई भी यहाँ पर सुवर हो सकता है ठीके और विसर्ग के बाद छोड़कर तथा विसर्ग के बाद कोई स्वर या वर्ग का तीसरा चोथा या पाँचवा वन या फिर या र लव आए तो विसर्ग आए तो विसर्ग ये जो विसर्ग है वो र बन जाएगा क्या बन जाएगा? र बन जाएगा कैसे बनेगा? देखिए क्या बोला है यहाँ पर? इसके लिए बहुत सारी जगे चाहिए तो हम यहाँ बहुत सारी जगे लेते हैं और उसके बाद बनाते हैं यहाँ एक फ्लोचार टाइप क्या बोला है यहाँ पर? कि विसर्ग के पहले अ आ नहीं होना चाहिए अ और आ को छोड़ कर स्वर मैंने छोड़ कर लिखाए यहाँ पर ध्यान देना छोड़ कर कोई स्वर और यहाँ पर स्वर कोई भी स्वर ठीक है या फिर तीसरा, चौथा और पांचवा या फिर या रा ला और वा ठीक है आए तो यह जो विसर्ग है यह विसर्ग यह रा में कनवड हो जाएगा अब रा में कनवड कैसे होगा यहाँ हम संदी बनाते हैं रा में कनवड कैसे होगा देखिए कि मैंने यहाँ लिख दिया है कि दू हूँ धनक गती, ठीक है, निहा धनक दाया और निहा धनक भाया, ठीक है, अब हम इनकी संदी करते है कि कौन सी कोर आ चोड़कर कोँशा थो और कै यह-विसर्ग के बाद के बाद में देखिए इसरा है यह थीसर रहा और यह है तो थ neatly स्रह फा माच भाना चाहिए है यहेरивают भी आफिर कोई स्व क्यों हो सकता वह क्या होगा यह बन जाएंगा और यह यह की जो मातरा होती है आदे रह की मातरा वो हमेशा उपर जाती है ऐसे ऐसे उपर जाती है ठीक है और उपर कहां जाएगी इसके अगले वाले वान की यानि कि दूसरे वान के दूसरा जो वन है उसके उपर जाएगी ठीक है दूसरे वान पर यह लिख लेते हैं क्योंकि कई बच बढ़नाई नि भाए लिखने के बाद विसर्ग इस भा चायगा, यह बन गए हमारा निर्भाय तो ऐसे ये वाली जो संदी है, अगर आप संस्करत पे पढ़ते हैं तो इससे रूत्व संधी कहते हैं लेकिन यहाँ हमारे नियम चलते हैं, अब करते बच्चों हम यहाँ संधी विच्छेत, क्या करते हैं, संधी विच्छेत Venice संदी विच्छेद करना तो बहुत जरूरी है इसके बिना तो हम संदी सीख ही नहीं सकते है संदी विच्छेद करते हैं संदी विच्छेद में हमारा जो उधारन है वो होगा पहला उधारन देख लिए जिए निरूपाय और ये हो गया हमारा निर्जन और ये हो गया हमारा नीरात्मा अब देख लीजे यहां पर हमारे पास कुछ बन अलग भी आये है जिसमें सुवर भी है निरूपाय जो उपर नहीं गया है जो उपर नहीं जाते है जिस रह की मात्रा उपर नहीं लगे इसका मतलब वो सुवर के साथ मैच हुए किस के साथ मैच हुए है सुवर के साथ आपको ये ध्यान रखना है तो हमारे पास यहीं पर हमें टुकडे करने इस रह को अलग कर दो रह इस उकल टू विसर्ग हो गया है और ये उ है उपाय की ऐसा आप उपाय लिख दीजिए उपाय सुवर के साथ में अब उपाय तो अलग हो गया हमारा अब ये जो निर बचा है निर में ये जो विसर्ग आ गया है अब विसर्ग के पहले क्या हो गया है नी दन उपाय निर उपाय हो गया है अब देख लीजे यहां क्या करा है निरजन तो निरजन में हमें क्या करना है नी लिखना है और नी में रग का पना है जब विसर्ग आया था और विसर्ग अगर उपर से हटा देते हैं मात्रा हटा देते हैं तो यह बन जाएगा हमारा जन यह रह जाएगा ठीक है आगे देख लीजे ऐसा ही आता है निरात्मा अब निरात्मा में हमें इस रा को तोड़ना है रा को तोड़ने के लिए क्या करेंगे इस निर को रखेंगे अब यह जो निर है यह किसका रूप आ गया है विसर्क का रूप आ गया है तो यहां हम क्या लिखेंगे निहम और यह रा के अंदर से र हटा दिया है और आ बन्चकर आए इसे लिख देंगे हम आत्मा तो यह बन जाएगा निह धन आत्मा तो ऐसे संदी भी हो गई है और हमारा संदी विच्चेत भी हो गया है अब चलते हमारे नियम नमबर 5 की तरव यह आता है हमारा नियम नमबर 5 ठीक है नियम नमबर 5 क्या कह रहा है कि यदि विसर्ग के पहले बोला है देख लीजिए यहां पर पहले अभी तक तो हम बात की बात भी कर रहे थे और पहले की बात भी कर रहे थे यह हमारा आ गया है प्लस और यहां आ गया है हमारा के पहले अ आए, क्या है अ, देख लीजी, यहां हमें क्या लिखना है, कि अ ही होना चाहिए, अ की मात्रा भी हो सकती है, और अ भी हो सकता है अ आए, खीक है और बाद में और विसर्ग के बाद कौन सा, तीसरा चोथा और पांचवा अब यह तीसरा चोथा पांचवा वन कहां बोला जाता है कि जहां वर्गे वेंजन होते हैं इस पर्ष वेंजन में होते हैं, जिसे क वर्ग का तीसरा चोथा पांचवा, चा वर्ग का तीसरा चोथा पांचवा, पटा वर्ग का तीसरा, चोथा, पाचवा ऐसे वर्गे बिंजन जो हमारे पचीस वन है उन पचीस वनों मैं से कहा गया है वन, या फिर या फिर और क्या आना चाहिए या, र, ल, व, और ह ठीक है? तो विसर्ग तो विसर्ग वन जाएगा व से उल्लू यानि कि O U से उलू की मातरा O U बन जाता है या हो जाता है अब क्या करेंगे यहांपर हम लेखेंगे हमारा नियम कि यहांपर तो विसरगे विसरगे पहले A है और यहांपर तीसरा चौथा और पांचवा बन है या फिर य, र, ल, व और H है इन में से कोई one है ठीके तो ये जो विसरगे है वो क्या बन जाएगा उ बन जाएगा उ क्या है एक तरह का उ और यहाँ पर कोई भी one होगा उसके अंदर अ छिपा हुआ होगा पक्का क्योंकि व्यंजन अपने व्यंजन रूप में नहीं होंगे वो स्वर के साथ मिलकर बने होंगे इसलिए यहाँ पर अ छिपा होगा और अ और उ मिलके आप सभी को पता है जब हमने गुन संदी पड़ी थी गुनादेश हो जाता है इसका मतलब ओ हो जाता है यह आपको ध्यान रखना है इस संदी में यह नियम बहुत important है और इस नियम के कई संदी विच्चेत आते हैं कि आप इसको कैसे बनाते हो ठीके और इसके लिए ही यही confusion हो जाता है तो हमें यहाँ पर दो तरह से करना है संदी भी करनी और संदी विच्चेत भी करना है तो गुनादेश हो गया है ये क्या हो गया है गुनादेश ठीक है गुनादेश हो गया है कि उ और आ मिलके दोनों ओ हो गया है तो ओ का रूप बनेगा अब ये ओ का रूप कैसे बनेगा देख लिजे जैसे मैंने यहाँ पा लिखा है मना धना हर ठीक है अब मना धना हर क्या ब इस अ को ले लूएया है और यहां करकों नहीं है। तो A और O is equal to क्या हो जाते है? O, यानि कि O की मातरा लग जाती है और यह O की मातरा कहा लगेगी? कहा लगेगी? जिसके पास में विसर्ग है महीं पर यह O की मातरा लगेगी क्योंकि विसर्ग O बन गया और O बनते ही इस A के साथ जुड़के यह O बन गया है तो यह जो मातरा है वो यहां लग जाएगी और यह हो जाएगा मनुहर क्या बन जाएगा? मनुहर इसी तरह से देखिए एक और उधारा ने ऐसा यह सेम उधारा ने वो मनह यह बन गया है मनह प्लस बल अब ह था हमारे नियम में ह था बिल्कुल इसलिए हमारा ये वाला नियम चला है अब ये ब कौन सा है प फ ब तीसरा वन आ गया तीसरा चोथा पांच वा कोई भी हो सकता है तीसरा वन आ गया है और विसर्ग के पहले अ है बिल्कुल है तो अ और उ, क्योंकि विसर क्या हो गया उ, अ और उ मिलके क्या बन गया है, ओ बन गया है, तो ये जो मातरा किस में लगेगी, मान, न में ही लगेगी, जहां से हमने अ को चुराया है, इस अ को चुरा लिया, इस अ को चुराते ही, ये न आदा बन गया और आदा बनते ही, ये म बन गया है इसे आपको यहाँ पर संदी को करना है और इस संदी को क्या कहा जाता है क्या बन गया है ओ बन गया है, अब देखिए हम यहां करते है संदी विच्छेद, अब यहां संदी विच्छेद करते हैं, क्योंकि संदी विच्छेद करना भी हमें आना चाहिए, संदी तो हो गई है, संदी विच्छेद करते हैं, संदी विच्छेद में हमारे पास शब्द है, यशुधरा, सरोवर और पायोध क्या है पायोध ठीक है अब देखिए यशो धरा का क्या करेंगे हमें तो साफ पता है कि हमें तो यहां से संदी करनी है चाए वो स्वर संदी हो स्वर की चाए गुन संदी हो या फिर व्यंजन संदी हो हमें यहीं से संदी करनी है अब ये यशो धरा जो है अगर आप यश को विसर्ग के साथ लिखते है तो आपका ये क्या बनेगा? क्या बन जाएगा? ये विसर्ग संधी बनेगी. अन्यता ये गुनादेश हो जाएगा. ठीक है? आपको क्या करना है? यहाँ से यश निकालना है और यश निकालके इसमें स आ की मातरा निकालनी है, यह हमारा यश हो गया, और जो O है, O कब बना है, जब O बनाता, अब O क्या हो गया है, O is equal to विसर्ग हो गया, यह बन गया हमारा धरा, तो यह क्या बन गया, यशो धरा, इसी तरह से सरोवर, तो सरोवर में से हमने O निकालना है, क्योंकि विसर्ग, O क् के पहले क्या होना चाहिए. तो यह सरह अर यह जो वर ऐसा यह लिख दिया जाएगा. तो यह हो गया हमारी संधी और यह हो गया हमारा संधी विच्छेत यह संधी है हमने लिखा नहीं था यह हो गया ठीक है तो अब तक पांच नियम हो चुके है संधी विच्छेत के भी आगे चलते बच्चों हमारा नियम नंबर 6 देखे नियम नमबर 6 में एक है कि विसर्ग के बाद हम इसको डारेक्ट ली ही लिख देते हैं नियम से ही बना देते हैं कि पहला नियम 6 का पहला नियम क्या है कि यहां पर हमारा विसर्ग हो गया और विसर्ग के बाद क या ख है या फिर प या फ है ठीके ठीके तो यह जो विस अन्त करन का क्या हो जाएगा या ख, फ या फ हो तो अन्त करन ऐसा का ऐसा आजाएगा क्यों आएगा क्यों कि विसर्ग का कुछ भी नहीं होता है इसमें कोई प्रतिफल नहीं होता है, ऐसा का ऐसा रहता है, ठीक है, और करन, ठीक है, ऐसे ही जिसे प्रातह प्लस काल, यह हो जाएगा प्रातह काल, ऐसा का ऐसा लिखा जाएगा प्रातह काल, ठीक है, यह तो था हमारा पहला नियम, अब आता है हमारा दूसरा नियम, दूसरा नियम किसका छटे का ही हमारे छटे का ही दूसरा नियम आता है यहां तो आ जाएगा कि विसर्ग नहीं हटेगा ठीके तो विसर्ग वहीं रहेगा अब दूसरा नियम यह है कि विसर्ग के बाद कोई भी स्वर आता है ठीके कोई भी स्वर आता है तो जो विसर्ग है जो विसर्ग है वह लोप हो जाएगा यानि कि लूप तो हो जाएगा अब कैसे लूप तो हो जाएगा देखो इसके लिए लूप तो कैसे होगा कि जैसे हमने यहां लिखा है अतह धन एव अब यहां विसर्ग और यहां कोई स्वर आ गया है तो यह हो जाएगा अतायब ठीक है इस तरह से बनेगा एक और नियम यहाँ पर कहता है नियम नंबर तीन इसी के साथ हम लिख लेते हैं ताकि हमें पता चल जाए नियम नंबर तीन कह रहा है अब देखिए एक नियम और क्या कह रहा है कि विसर्ग के पहले और विसर्ग के बाद यहां भी अ है और यहां भी अ है ठीके दोनों जगे अ है तो जो विसर्ग है वह ओ हो जाएगा क्या हो जाएगा ओ हो जाएगा और जो बाद वाला अ है जो बाद वाला अ वह अवगर बन जाएगा यह जो अफगरा है वो बन जाएगा यह एक नियम और है तो इसके जो उधारन है वो वो छोट-छोट है छोटी-छोटी उधारन है छोटी-छोटी उधारन से हम करेंगे इसका जो उधारन है वो आ जाएगा हमारा प्रथमा जैसे हमने लिखा यहाँ पर प्रथमा प्लस अध्याए तो यह हो जाएगा हमारा प्रथमो क्योंकि विसर्ग O बन गया है विसर्ग O बन जाएगा और यह जो A है वो यहाँ पर अध्याएगा इस तरह से आ जाएगा ठीके? अब आ जाएगा यहाँ पर कह प्लस अपी तो क अपी क्या हो जाएगा ये विसर्ग तो O बन जाएगा और ये जो A है वो अपगरा बन जाएगा ठीके ऐसे नियम चलेगा ये हमारा था नियम नमबर 6 ठीके तो गेखे बच्चों ये हमारी अब तक 6 नियम के साथ में विसर्ग संदी को हमने पूरी तरह से कर लिया है जो एक है तीसर नमबर का वो चलता है कि जो विसर्ग है वो O हो जाता है और विसर्ग की बाद अगर A आया है तो वह अवगरा में परिवर्तित हो जाएगा तो इस तरह से यहां पर हमारा पूरा विसर्ग संदी हो गया है तो आज हमने संदी को पूरा पढ़ लिया है यानि हमारे स्वर्ख संदी भी हो गई है अगली क्लास में नया टॉपिक लेकर फिर से हाजीर होते हैं तब तक के लिए Thank You